Welcome to my channel beauty with me. आज की वीडियो में फ्रेंड्स हम करेंगे स्किन पॉलिश घर पर, यानी कि अब आपको पार्लर जाने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि मैं आपको पूरा जो है वो स्टेप बाय स्टेप किस तरह से हम स्किन पॉलिश घर पर कर सकते हैं, ये पूरा स्टेप मैं आज आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। अच्छा जी, इसके लिए जो आपको चीज़ें चाहिए, यानी कि जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए वो क्या है वो आप देख लीजिए पहले। फ़र्स्ट में जो आपको चाहिए, ये आप देख रहे हैं सॉफ्ट टच का बूस्टर, ये आपको चाहिए होगा। ये आपको वाइटनिंग इफ़ेक्ट देता है ब्लीच के अंदर, और ये जो है वो आप एक दफ़ा परचेज़ कर लेंगे तो आपका काफ़ी टाइम जो है वो चलेगा। ये इस पर जैसे कि आप देख सकते हैं ये लिखा हुआ है कि ख़ास तौर पर बनाया गया है ताकि आपको गोरी जो है वो रंगत दे सके, और इसके अलावा जो है ये वाइटनिंग के अमल को तेज़ कर देता है। यानी कि जब हम ब्लीच कर रहे होते हैं अपने स्किन को, तो अगर हम इसमें बूस्टर ऐड कर देते हैं तो ये उसके इफ़ेक्ट को जो है वो तेज़ कर देता है। अच्छा, उसके बाद जो हमें चाहिए वो है स्किन शाइनर। ये हमारी स्किन को जो है वो शाइनी इफ़ेक्ट देता है और इसके ऊपर मैं रिव्यू कर चुकी हूँ, लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर शेयर कर दूँगी। अगर आप इसके ऊपर कंप्लीट रिव्यू देखना चाहते हैं तो आप मेरी वीडियो देख लें। इसके अलावा जो है वो थर्ड वन जो है वो हमारे पास है, वो है soothing lotion. इस पर भी मैंने रिव्यू कर दिया है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर शेयर कर दूंगी। अगर आप इसके बारे में भी जानना चाहते हैं तो आप वीडियो कंप्लीट मेरी जो है वो देख लीजिएगा। उसके अलावा हम हमारे हमें जो फोर्थ इंग्रेडिएंट चाहिए होगा वो है ब्लीच क्रीम, या आप इसका जो है वो सॉफ्ट टच का वाइटनिंग पाउडर आता है वो भी आप ले सकते हैं, लेकिन मेरे पास अभी वाइटनिंग पाउडर नहीं था तो इसलिए जो मैं क्रीम ब्लीच या ब्लीच क्रीम के अंदर जो है वो मिलाकर जो है वो स्किन को पॉलिश करूँगी। यानी कि आप ब्लीच क्रीम भी ले सकते हैं और वाइटनिंग पाउडर भी ले सकते हैं, it's totally up to you. अच्छा, स्टेप इसका जो है वो किस तरह से हम स्टार्ट करते हैं, पहले मैं आपको बता दूं कि फ़र्स्ट आपको जो है वो अपनी स्किन को स्किन पॉलिश करने से पहले क्लिनजिंग मिल्क से अच्छी तरह से जो है वो क्लीन कर लेना है अपनी स्किन को। क्लिनजिंग मिल्क आप कोई से भी यूज़ कर सकते हैं, मैं कोई ख़ास क्लिनजिंग मिल्क आपको रिकमेंड नहीं कर रही हूँ, जो भी आपको पसंद हो। उसके बाद आपने जो है वो इस क्लिनजिंग मिल्क अप्लाई करने के बाद अच्छी तरह से क्लीन करने के बाद जो है वो स्क्रब अप्लाई करना है। या आप देख सकते हैं मेरे पास जो स्क्रब है वो है गोल्डन पर्ल का डबल एक्सफोलिएटिंग स्क्रब, ये भी बहुत अच्छा है, आप कोई सा भी स्क्रब यूज़ कर सकते हो। उसके बाद जो है वो आपने जो है वो स्किन पॉलिश का जो है वो प्रोसेस स्टार्ट करना है। यानी कि फ़र्स्ट आपने जो है वो क्लिनजिंग मिल्क करना है, सेकंड आपने जो है वो स्क्रब अप्लाई करना है, और फिर उसके बाद जो है आपने अपनी स्किन को पॉलिश करना जो है वो स्टार्ट करना है। तो चलते हैं अपने स्किन पॉलिश बनाते हैं।
पॉलिश का प्रोसेस स्टार्ट करने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि आपको जो चीज़ें चाहिए वो आपको प्लास्टिक का बाउल लेना है, यानी कि आपको प्लास्टिक का बाउल लेना है, मेटल का बाउल यूज़ नहीं करना है और प्लास्टिक का स्पून भी यूज़ करना है। और मिक्सिंग के लिए हम ये ब्रश ले लेंगे, इससे बहुत अच्छा मिक्स होगा और फिर अप्लाई करने में भी इजी रहता है। अगर आपके पास ब्रश ना हो तो फिर आप हाथ से अप्लाई कर लें और क्या कर सकते हैं। लेकिन मिक्स करने के लिए हम या तो ये प्लास्टिक के स्पून यूज़ करेंगे, अगर आपके पास जो है वो ब्रश नहीं है तो। और जो हम अपनी चीज़ें डालेंगे क्वांटिटी को बताने के लिए मैं ये स्पून ले रही हूँ और हम स्पून जो लेंगे वो प्लास्टिक का स्पून लेंगे और बाउल भी प्लास्टिक के लेंगे। तो चलते हैं अब स्किन पॉलिश बनाने की तरफ। अच्छा जी, फ़र्स्ट स्टेप में जो है वो मैंने ये ब्लीच क्रीम लिया है। ये जो आप देख सकते हैं साशे, इसका जो है वो मैंने पूरा जो है वो इस तो कैमरा पता नहीं क्यों फोकस नहीं करता। हाँ, ये स्पून में मैंने पूरा फुल ले लिया है। आप चाहें तो इसकी मिकदार को कम भी कर सकते हैं, ज़्यादा भी कर सकते हैं, इससे कोई इशू नहीं है। आपने मतलब जिस जगह को पॉलिश करना है उस हिसाब से आप बना लें, यानी कि अगर हाथों और पैरों को करना है और फेस को भी करना है तो ज़्यादा बना सकते हैं, और अगर सिर्फ फेस को करना है तो कम बना लीजिए। तो ये मैं एक चम्मच जो है वो भर के इसमें डाल दूँगी। वाइटनिंग पाउडर भी जो है वो मैं इतना ही ले रही हूँ जितना मैंने जो है वो ब्लीच क्रीम लिया था। अगर आपकी स्किन सेंसिटिव है तो आप इसको हाफ़ कर सकते हैं, लेकिन बेस्ट रिज़ल्ट के लिए आपने दोनों की मिकदार को जो है वो बराबर रखना है। और आप ये भी कर सकते हैं कि अगर स्किन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है तो आप soothing lotion जो है वो अगर क्योंकि soothing lotion हम हाफ़ स्पून जो है वो ऐड करते हैं तो आप फुल स्पून भी ले सकते हैं। तो ये मैंने इसमें जो है वो पूरा डाल दिया है। अब हम क्या क्या डालेंगे, अब हम इसमें डालेंगे बूस्टर। ये आप देख सकते हैं ये बूस्टर मैंने खोल लिया और ये मैंने इस स्पून में जो है वो पूरा जो है वो ले लिया था, ये भी मैंने इसमें डाल दिया है। फ़र्स्ट मैंने इसमें ब्लीच क्रीम डाला और सेकंड मैंने इसमें एक्सेलरेटर डाला जो ब्लीच क्रीम के साथ ही होता है, दोनों बराबर मिकदार में इस स्पून से full bleach cream, full accelerator और फुल बूस्टर। अब हम इसमें ऐड करेंगे हाफ इस स्पून का shiner. ये आप देख सकते हैं मैंने जो है वो हाफ स्पून जो है वो shiner ऐड किया, ठीक है। अच्छा, और हाफ से थोड़ा सा ज़्यादा अगर आपको दिख रहा हो तो मैंने जो है वो soothing lotion इसमें जो है वो डाल दिया है। अब हम सबको जो है वो मिक्स कर लेंगे। ये जी आप देख सकते हैं कि मैंने इस ब्रश की मदद से जो है वो मिक्स कर लिया। अच्छा, मैं पूरा प्रोसेस नहीं दिखा सकती क्योंकि मैं वीडियो खुद ही बनाती हूँ तो मेरे लिए बड़ा मसला हो जाता है, तो आप समझ जाएंगे। अब मैं आपको दोबारा समझा देती हूँ। मैंने जो ये ब्लीच क्रीम है ये मैंने एक स्पून फुल लिया, जो स्पून मेरे पास था।
और उसके बाद मैंने इसके अंदर एक्सेलरेटर भी जो है वो फुल डाल दिया। यानी कि आप कर सकते हैं कि एक साशे पूरा आपने ब्लीच क्रीम ले लेना है, एक साशे पूरा एक्सेलरेटर ले लेना है। बूस्टर जो है वो आपने एक स्पून जो है वो लेना है, जो आप स्पून यूज़ कर रहे होंगे उससे फुल। अच्छा जी, उसके बाद जो है वो आपने शाइनर हाफ़ स्पून लेना है और soothing lotion जो है वो आपने हाफ़ स्पून लेना है। अगर स्किन सेंसिटिव है तो आप इसकी मिकदार को बढ़ा सकते हैं और इसके अलावा अगर आपकी स्किन सेंसिटिव है तो आप एक्सेलरेटर की मिकदार जो है वो कम कर सकते हैं। लेकिन जब हम पूरी मिकदार लेते हैं तो बहुत ज़्यादा अच्छा रिज़ल्ट देता है और हेयर्स को जो है वो गोल्डन कर देता है। अच्छा, लेकिन एक और चीज़ मैं आपको बता दूँ, अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा जो है वो सेंसिटिव है तो आप जो है वो अपनी स्किन पे स्किन पॉलिश करने से पहले कोई भी मसाज क्रीम की जो एक थिन सी लेयर अपनी स्किन पर अप्लाई कर लीजिए, बिल्कुल थिन सी लेयर। और फिर आपने जो है वो ये पॉलिश जो आपने बनाई अपने फेस पे अप्लाई करना है तो फिर जो है वो आपको जो है वो कोई भी इरिटेशन या बर्न नहीं होगा। मसाज क्रीम की थिन सी लेयर अपने फेस पे अप्लाई करके then ये पॉलिश अप्लाई करेंगे तो जो स्किन जो सेंसिटिव स्किन है उनके लिए फिर ये बेस्ट रहेगा। बाकी जिनके स्किन सेंसिटिव नहीं है तो फिर वो इसको ना करें। और कितनी देर तक लगाना है? पाँच से सात मिनट तक आपने इसे लगा के छोड़ देना है और अगर या फिर आप ज़्यादा से ज़्यादा आठ मिनट तक जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। पाँच से सात मिनट इज़ इनफ, अगर रिज़ल्ट ना मिले तो आठ मिनट तक जो है वो लगा कर छोड़ना है, इससे ज़्यादा नहीं। हाथ और पैरों पर पूरे आठ मिनट लगा सकते हैं क्योंकि हाथ और पैरों की स्किन थोड़ी ढीठ होती है। अच्छा जी, उसके बाद जब आप ये लगाने के बाद आपने अपना फेस जो है वो वॉश कर लेना है तो फिर आपने जी क्या करना है, ये मड मास्क कोई सा भी आप ले सकते हैं, सॉफ्ट टच का मेरे पास है मड मास्क, ये आपने अपनी स्किन पर इसकी एक थिन सी लेयर अप्लाई करके छोड़ देनी है और उसके बाद अपना फेस जब ये ड्राई हो जाए तो वॉश कर लेना है। और लास्ट में आपने क्या करना है, कोई सा भी जो है वो स्किन टॉनिक अपने फेस पर अप्लाई कर लेना है ताकि वो आपके स्किन के पीएच को जो है वो मेंटेन कर दे, क्योंकि हम जब ये सब करते हैं तो हमारे स्किन का पीएच डिस्टर्ब हो जाता है। तो कोई सा भी स्किन टॉनिक, अगर आपके पास स्किन टॉनिक ना हो तो आप रोज़ वाटर का भी स्प्रे कर सकते हैं। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। मैंने तमाम चीज़ें आपको डिटेल में बता दी हैं, अब आपको parlour जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी इंशाअल्लाह ताला। और ये चीज़ें अगर आप एक दफ़ा परचेज़ कर लेते हैं तो आपकी बहुत दफ़ा जो है वो इस्तेमाल आप यूज़ कर सकते हैं। मैं मैंने जो चीज़ें यूज़ की है वो सॉफ्ट टच की थी। आप कोई सा भी स्किन जो है वो शाइनर, soothing lotion या बूस्टर जो है वो यूज़ कर सकते हैं। मैं किसी भी मतलब प्रोडक्ट को प्रमोट नहीं कर रही हूँ। कोई सा भी आप कॉस्मेटिक शॉप पे जाइए और कहिए उन, उन्हें कि कोई सा भी जो अच्छा जो है वो Soothing lotion या shiner जो है वो मुझे दे दें, वो आपको ख़ुद दे देंगे और बूस्टर दे दें। और ब्लीच क्रीम आप कोई सा भी ले सकते हैं, या अगर ब्लीच क्रीम ना लें तो फिर सॉफ्ट टच का वाइटनिंग पाउडर भी आता है, वो भी आप ले सकते हैं। उसको भी जो है वो इतनी ही मिकदार में, मतलब मैंने जो एक स्पून लिया था, एक स्पून वाइटनिंग पाउडर लेना है, एक स्पून बूस्टर लेना है, हाफ़ स्पून जो है वो shiner, half spoon soothing lotion लेना है। और ये तमाम चीज़ें जो मैंने स्टेप बाय स्टेप बताई, फ़र्स्ट स्टेप में क्लिनजिंग मिल्क, देन जो है वो आपने स्क्रबिंग करनी है और फिर ये अप्लाई करेंगे, और फिर mud mask and then astringent आपने अप्लाई करना है, तो बहुत ज़्यादा अच्छा रिजल्ट देगा पार्लर जैसा। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर और लाइक करना ना भूलें। Thank you for watching my video.